मैं मा हूँ धर्दी मा तपस्या का अर्थ है किसी उद्देश्य के लिए कश्ट सहना तपस्या मिच कल्यान का साधन है तपस्या ईश्वर से स्वयम को जोड़ने का एक धंग है तपस्या जीवन और मन को सच और पवित्र रखने की क्रिया है तपस्या पूजा आराधना ईश्वर को धन्यवाद देने के धंग है परन्तु यदि तपस्या का उद्देशे किसी का विनाश चाहना हो तब का लक्ष ये हो कि स्वयम को लाब हो न हो पर दूसरे की हानी अवश्य हो तो फिर तपस्या पर भी और उसके उद्देशे पर भी प्रश्नी चिन्ह लग जाता है एक की तपस्या दूसरे का दुख बन जाए तो ये तपस्या का अपमान है इसलिए जब हिरणय कशिपू ने ग्रम्मा की तपस्या केवल इस उद्देश्य से आरंभ की कि उसे श्री विश्णू से प्रतिशोध लेना है तो मैं सोच में पड़ गई क्या इस तपस्या से कोई लाब होगा? परन्तु अब जब हिरणय कशिपू ने ये तपस्या आरंभ ही कर दी है तो देखना ये है कि उसका तब क्या रंग लाता है क्या घची तो अ न स्थेट आरंभ क्या गर सथेश् सुआ था रंग कि नए्ट ए बाय श्री अ वह जा देटmetro झाल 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 आग्या गुरुदेव यग इशाला में अगनी पजलत करो जो आग्या गुरुदेव लो आग्या गुरुदेव झाल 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 ही है कि अब तो एक ही उपाए रह गया है कि रण कशिपु बच गया पर उसका परिवार नहीं बचेगा अर्थाद अर्थाद ये कि उसकी पत्मी के आधू पुत्र को जन देने वाली है हम के आधू करेंगे उसके पुत्र को समात कर देंगे ये समाचा सुनते ही रण कशिपु को अपनी तपस्या भंग करने पड़ेगी पर हे देव राज उसकी पत्मी और पुत्र ने हमारा क्या भीगाड़ा है उसका पुत्र तो अभी गर्ब में है अभी उसका जन्म भी नहीं हुआ समझने का प्रैत्म किजिए वरुन देव समझने का प्रैत्म किजिए वो जन्म लेगा तो अपने पिता के ही परंपड़ा को आगे बढ़ाएगा जिस प्रकार हिरं कशिपू उन्मुक्त अनाचार बहविचार और अत्याचार में अपने भ्राता हिर्णाक्ष को पीछे छोड़ गया उसी प्रकार उसका ये पुत्र भी अपने पिता को पीछे छोड़ देगा और हमें तो यूँ भी हिरन्य कश्रिकू के पूरे वंश को समाफ करना है तो फिर देवराज आप हमारे लिए क्या आदेश है अगनी देव आप वहां पहुंचे जहां कहा दू है और उस पर ऐसा अगनी बाण मारिए कि शिचुकर्व में ही दम तोड़ते जाएए इस कारी में विलंब ना हो जो आगे देवराज हे कमल नयन ये तो बड़ा अनर्थ हो रहा है माना कि असुर हिरन्य कश्यपू मानसिक संतुलन खो बैठा है उसने मानम लोक में आतंक पहला रखा है परन्तु इसके उत्तर में किसी बालक से जन्म लेने का अधिकारी ही चीन लेना किसी माता की गर्व को चलने कर देना तो गोर अन्याय है अत्याचार है निर्शंसता है मैं आपसे सर्वता सहमत हूं महादेवी अत्याचार का उत्तर अत्याचार से देना बिलकुल वैसा ही है जैसे अगनी को अगनी से बुझाने का प्रयास करना अत्याचार का दंड अवश्य देना चाहिए पर केवल अत्याचारी को पापी को उसके परिवार के सदस्यों को नहीं और ऐसे सदस्य को तो कदापी नहीं जिसने अभी जन्म ही न लिया हो के जिएसे अपने पिता के पाप का घ्यान ही न हो है कम और नहीं मेरिसा में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ एको चयादू की कोख में पलते बालक को लेकर मैं चिंटित हूँ तो दूसरी ओर निर्दोश पामों पर हो रहे अत्याचार को देख कर मैं व्याखफू मैं आपका दुख समझता हूं महादेवी यदि ऐसी स्थिती बन जाए कि दो परस्पर विरोधी गुटों की लड़ाई में दोनों ही पक्षों के केवल निर्दोश रसहाई तप्वही अत्याचार और आतंग के लक्ष बन जाएं तो हर उदार मन तड़ पुठता है फिर आपके पास तो मा का रिदय है हिरन्य कश्यपू और देवराज दोनों ही अनुचित कारी कर रहे हैं और उन्हें एक साथ केवल आप ही रोख सकते हैं देवराज उस मा के गर्भ में पल रहे बालक को कुछ भीक्षती नहीं पहुचा पाएंगे मैं आपको यह वचन देता हूं और हिरन्य कश्यपू का आतंग उसे आप नहीं रोकेंगे उसने तो मानमों का श्वांस लेना भी दुरलब कर रखा है है महादेवी जिस प्रकार दीपक जिस अंधकार को मिटाता है वो अंधकार उसी के नीचे जा छुपता है उसी प्रकार कभी कभी सत्य को असत्य के नीचे और पुन्य को पाप के नीचे ही शरण मिलती है एक पापी सत्य को संसार से मिटाने की धुन में ये भूल जाता है कि सत्य तो वहाँ भी पल सकता है जहां कभी उसने सोचा ही न था कदाचित उसके अपने घर में मैं समझी नहीं सरवेश्वर असुर राज हिरन्य कशपू ने मेरा नाम लेने वालों को समाप्त करने का प्रण किया है उसका दंड ये है महादेवी कि मेरा सबसे बड़ा नाम लेवा उसी के घर में जन्म लेगा उसके अभिमान को स्वयम उसका रक्त लल कारेगा आप तो बस देखती जाईए महादेवी उसी के बालक के रूप में एक ऐसी कहानी जन्म लेने वाली है जिसे संसार कदापी नहीं भून पाएगा महादेवी जिस प्रकार विश्य विश्कांद भी करता है उसी प्रकार असुरों के आतंक का अंत असुरपुत्र ही करेगा उस बालक की कयाधू के गर्भ में रक्षा और हिरन्य कशपू के आतंक का अंत दोनों ही मेरे हाथों में है और ये दोनों कार्य मैं करूंगा आप तो रहस्यों के रहस्य हैं भेदों के भीद पर आप मुझे संतोश हो गया है कि आप मेरी सारी चिंताइं अवर्शी दूर कर देंगे कर देंगे? कैसी हो वा धुरानी मेरा मन बहुत खबरा रहा है माते इन दिनों में बहुदा ऐसे होता है मा बनने वाली हर स्री यही चाहती है कि ऐसे समय में उसका पती उसके पास हो उसके साथ हो परन्तु माता क्या असुराज का मुझे इस सवस्था में छोड़ कर जाना इतना आवर्शक था क्या वे कुछ समय रुक नहीं सकते थे इच्छा तो मेरी भी यही थी कि इस समय हिरने कशिपु तुम्हारे पास होता परन्तु होनी को कौन रोग सकता है वधुरानी पुत्रह नाक्ष केवत के शोग ने पुत्रहिरने कशिपु की कुछ और सोचनी समझनी की शक्ति को समाव्द कर दिया है परन्तु तुम चिंतित क्यों होती हो तुम अकेली नहीं हो मैं हूं न तुम्हारे साथ तुम्हें भैभीत होने की कोई आवश्यक्ता नहीं तुम पर कोई विब्दा नहीं हा सकती माते, नचाने क्या होने वाला है मुझे बहुत ही भैल लग रहा है धीरज रखो वधुरानी अब तुम विश्राम करो मुझे बहुत है मुझे बहुत है मुझे बहुत है क्ष़र दो प्राइ्ट बतार। अर्थान आप असफल हो गए और क्यादू के गर्ब में पलते बालक कांत नहीं हुआ यह तो बड़ा सुपसमाचार है हाँ देवराज अब तो लगता है कि वो बालक जन्म लेकर ही रहेगा नहीं नहीं अगनिदेव भाग्यवश हिरन कशिपू की तपस्या भी समाप नहीं हुई है इससे पहले कि वो अपना तप समाप करे हम असूर लोग पर आक्रमन कर देंगे और उस पर अधिकार कर लेंगे तत बस्चात का यादू को बंदी बना लेंगे आईए मेरे साथ झाल तेर तरो गूपो अक्रमान, अक्रमान करो कर सお मुदाऊ Yデृ कर अजय कर सो कर से था यह महारानी कया दूका कक्ष है, बिना अग्या यहां कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता अग्या अग्या उाया अग्या ऑ्या ऎठा कि अग्जाओ मेरे सामने से सिनाबदी विडाल नहीं देवराज मेरे जीवित रहते आप महारानी कयाधू के गश्में प्रवेश नहीं कर सकते प्रवेश तो मैं करूंगा अब यदीज के लिए तुम्हा जीवित नहीं रहना आवश्चक है तो फिर ऐसा ही होगा परन्तु मेरा परामर्श मानों तो आत्मत्या मत करो मुझे अंदर जाने दो मैंने अपने महाराज हिरना क्यश्पू को वचन दिया है कि अपनी अंतिम सास तक महारानी की रक्षा करूंगा और वचन मैं निभाना भी जानता हूँ याद याद आज करें राने पार में आए करें आए करें अ। या या आह या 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 बजस ओम औराजया is बबाजीद Be E!!! बजस मेरे क्रोड़ी दिरे फरे ईज़ी आए एए एए!!! आए एए लूए। अजसम एए! यिद एए कि अजय दो कि अजय निको कि संपुर्ण असु लोक को पूरी तरह तहस नहस कर दो कुछ भी बच्चने न पाए मैं महरानिक कैद हूँके कक्ष के ओर जा रहा हूं देहान पूर्वक मेरे आदेश का विलंब बालन हो जाओ क्या है क्या चाहते हैं आप देवराच देवी मेरी विनती है कि आप मेरे संग चली चलें नहीं मैं कहीं नहीं जा सकती जानते नहीं मैं मा बनने वाली हूँ जानता हूँ देवी इसलिए तो कह रहा हूँ कि आपको मेरे साथ देव लोग चलना होगा नहीं मैं अपने पदी का खार छोड़ कर नहीं जाओंगी मुझे मेरी स्तिती पर छोड़ दीजी देवी मैं नहीं चाहता कि बल का प्रयोग करूं आप मेरा अफ़रन करेंगे देवराच एक ऐसी नादी का अफ़रन जिसके गर्व में संतान पल रही है यदि आप मेरी विनती को यही नाम देना चाहें तो मुझे कोई आपति नहीं पर चलना तो होगा आपको मुझ पर दया करे देवराच आप तो देवता है यदि आप भी ऐसा दुश्कम करेंगे तो संसार का क्या होगा मैं तुमको इसलिए ले जाना चाहता हूं कि तुम जिसको जंदेने वाली हो वो भेड़िये का शिशू है भेड़िये का शिशू भी भेड़िया होता है चलो नहीं चलो कि मैं आपका दुख समझ रहा हूं प्रिये मुझे देवराज से यह आशान थी एक अबला से यह व्यवार और अबला भी वो जो मा बनने वाली है मैं स्वयम भी बहुत दुखी हो प्रिये बहुत दुखी नारी का अभारण फिर चाहे कोई भी कारण क्यों नहों कोई भी स्थिति क्यों नहों फिर चाहे कोई नीती या कूट नीती का अंशी क्यों नहों परन्तु एक महान पाप है एक अक्षम में अप्राध है और यदि ये पाप ये अप्राध देवगण ही करने लगे तब तो फिर अंधेर ने देवता मानव के आदर्श है और यदि देवता ही दुराचार करने लगे तो मानव किसका अनुसरण करेगा क्यादु को बचाईए देविश्वन क्यादु को बचाईए नहीं चलो नहीं नहीं आओ आओ मेरे साथ नहीं आओ मेरे साथ ना राया ना राया क्षमा करें देवराच मैं कदाचित अनुचित समय पर आ गया आप ये जो महान कारे कर रहे हैं इसमें संभवता मैंने बाधा डाल दी मुझे इसका खेद है आप व्यंग कर रहें देवर्शी मुझे में इतना साहस कहां देवराच कि मैं आप जैसे महान व्यक्तित्व पर व्यंग करूँ आप देवताओं के राजा हैं सबको चरित्रवान बनने सत्यमार्क पर चलने के उपाय बताते हैं आप पर तो वही व्यक्ति व्यंग कर सकता है जिसे अपने प्राणों की चिंता न हो पर मैं क्या पूछ सकता हूँ देवराच कि यह आप क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं इस नारी के घर्ब में एक पुत्र पर रहा है यह मा बनने वाली है ये कोई नया समाचार नहीं है देवराज हर स्त्री विवा के उपरांथ कभी शीग्र कभी देरी से मा तो बनती ही है जानता हूँ देवर्शी पर इसके गर्ब में इरन्य कशिपू जैसे अत्याचारी का पुत्र है पुत्र तो पुत्र ही होता है देवराज वह चाहे सदाचारी का हो चाहे अत्याचारी का पर आप इस नारी का करेंगे क्या देवराज इसको बन्दी बना कर रखूँगा और जब ये पुत्र को जन्देगी तो इसका वद्ध कर दूँग इसलिए देवराज क्योंकि यदि मैं आपको बधाई दूँ कोई अंतर नहीं समझता उसने भी एक नारी धर्ती का अपरण किया था और यदि मैं शोक प्रकट करूँ तो कहीं आप रुष्ट न हो जाएं वैसे देवराज आपने अगनिदेव को भेज कर कयादु के गर्ब में पलने वाले बालक का वत करना चाहा था उस अभियान का क्या हुआ वो वो अभियान असफल हो गया क्यों कैसे असफल हो गया किसी शक्ती ने उसके रक्षा की थी नारायन नारायन तो आपको विश्वास है देवराज कि जिस शक्ती ने इस बालक के जन लेने से पहले उसकी रक्षा की थी वह इसके जन्म लेने के उपरान तुसकी रक्षा नहीं कर पाएगी आप कहना क्या चाहते हैं देवर्शी? कुछ नहीं इतना ही कि जिस शक्ति ने अब तक इस बालक की रक्षा की उस शक्ति का अवश्शी कोई उद्देश रहा होगा हो सकता है एक ऐसे बालक का जन्म हो जो असुरों का इतिहास ही बदल दे उनकी नीतियां बदल दे मेरा परामर्श स्रीकार करें देवराज इस अबला को छोड़ दे नारी का अपरण एक घिनोना और एक अप्रियकार है फिरवकार देवता के ही हाथों क्यों न हुआ हो आप जिनको प्रसंद करने के लिए ये कार कर रहे हैं उन्हें कोई प्रसंदा नहीं होगी छोड़ दीजे सबला को कदाचित आप ठीक कै रहें देवर्शी प्रोध की भावना मुझसे कनुचित कारे करवा रही थी आपको धन्यवाद कि आपने मेरा माग दर्शन कर दिया सत्य है कि आप महांतब माग दर्शक है देवी मैं आपसे छमा मांगता हूँ जाइए अब आप मुक्त है पर मैं कहा जाओं देवराज आपने तो समस्त असूर लोग को तहस नहस कर दिया है आप इसकी चिंता ना करें देवी मेरी कुटिया किस दिन काम आएगी वहां राजभवन जैसा सुख तो नहीं पर आपकी रक्षा मेरा उत्तरदायत्व होगा आईए बालक के जन तक आप मेरी कुटिया में पधारें आईए चलिए आपकी पृट एफ प्रक्श करत्त आप मेरा उन व्म प्रभाजपर्प्रियृ नम थांज व्रुपर अवारे शाइब कि ढ not दिस्ट्राअ केंजल सें कि उलstat पितरोंग На हुआ एक सक उलका में जांपर अय्यांप कि उल एक कि उलना हुआां मिरन्न का शबू मुझे पुकार रहा है मैं क्या करूँ जाओं या ना जाओं नहीं जाता हूँ तो मुझ पर दोश लगेगा कि मैं अपने भक्तों की पुकार नहीं सुनता चाओं तो वो जाने मुझसे क्या वर्तान मांगे मैं भली भाती जानता हूँ वो मुझसे जो भी मांगेगा उसका प्रयोग देउताओं के विर्धी करेगा पर मैं उसकी अंसुन भी तो नहीं कर सकता उसका पत्जना प्राइबर के विर्धी अंसुन प्रूशD देवी देवी ये दूद पीले और कुछ फल ग्रहन कर ले देवी मैं जानता हूँ कि आप जिस अवस्था में हर स्त्री यही चाहती है कि वो अपने घर पर हो अपनों के साथ हो पर आप मेरी सकुटिया को अपना ही घर समझें और मुझे भी अपना ही समझें ये दूद पीलीजिये धन्यवाद देवाशी आपने मुझे बचा कर और मुझे यहां लाकर मुझे पर जो उपकार किया है उसे मैं कभी नहीं बुला पाऊंगी पर तो वास्तों में मुझे भूख नहीं लग रही है मैं जानता हूँ देवी आप जिस अवस्था में हैं उसमें बहुता भूख मर जाती है इन्तु गर्बवती स्त्री को अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए इस अवस्था में आहार किवल स्त्री के लिए नहीं होता है ये आहार उसके गर्ब में पल रहे शिशु के लिए भी होता है यह उन दोनों को शक्ति देता है बल देता है लीजिए देवी पहले आप ये दूद्ध पी लें और फिर फल ग्रहन कर लें क्या हुआ मादेवी हे कमलेन हमारे देवर्शी तो कयादू को ऐसी समझा रहे हैं और उसकी इस परकार सेवा कर रहे हैं जैसे कि वह बहुत ही अनुभवी और चांदकार रखती हों मिराजिये महादेवी देवर्शी जो कर रहे हैं उसका संबंद अनुभव और ज्ञान से नहीं है प्रेम और सहानुभूति की भावना से है कोई भी यदि जीवन से प्रेम करने लगे मन में प्राणियों के प्रति स सद्भावना और सहानुभूति जागे तो ज्ञान का मार खुल जाता है प्रेम के धाई अक्षर परंतु ज्ञान के सबसे महान भंडार है कि मुझे यह आश्चय हो रहा है कि देवर्शी यह सब जानते हैं कि गर्भावस्था नारी की जीवन की वह अवस्था है जिसमें उ पर कुछ और भी जानते हैं और क्या जानते हैं देवर्शी यह जानते हैं कि गर्भावस्था में नारी के गर्भ में पल रहा शिशू जीवित और सचेत होता है माता जो देखती है जो सुनती है शिशू उससे अवगत रहता है प्रभावित होता है तभी तो देवर्शी उ सुन्दर सुन्दर बाते कह रहे हैं देखिए न मा देवी देवर्शी उसे क्या कह रहे हैं मैंने बालक धुरुफ को समझाने की बहुत चेश्टा करी किन्तों वह भी नारायन के दर्शन का हट करता रहा और वह दर्शन करके ही माना आप तो बड़ी मनमोख बाते करते हैं देवर्शी देवी माता लक्षमी भी यही कहती है कि मैं बड़ा बात 一नी हूं कि गुन तो आपसे अपनी सबसे मनमोख बात तो मैंने अभी तक नहीं कह्या सुनियेगा अवश्य सुनूझी आपकी तो एक एक बात मेरे कानों से होकर मेरे मन में उतर जाती है क्या है आपकी सबसे मनमोहग बात देवी अपनी बात जो मुझे सबसे मनमोहग सबसे प्रिय और सबसे सुन्दर लगती है वो है बस ये चार शब्द ओम नमो भगवते वासुदेवाय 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 ओम न विश्नु नाम ले गर्भ में कितनी उची बात हो नहार विर्वान के भोत चीक ने पात हे माता तु धन्य है और धन्य संता आएगा संसार में कोई व्यक्ति महान जो सुनेगा ये पुरान माय का सुख और ग्यान धर्म कों धर्म जान प्रेम की तुछेड दान्य। पीत युग बता रहे है, सत्यपत पे चल सुजान, विश्णु पुरा, विश्णु पुरा, विश्णु पुरा, विश्णु पुरा, विश्णु पुरा,